यहां पर इतनी सारे freedom fighters हैं कि हमें सब के वारे में कभी पढ़ाया भी नहीं गया और यहां पर यहां पर जगदंबा माता जी का मंदिर है जो की काफी ज्यादा पिडशिद्ध है हर हर महादेव नई व्लोग में नई सफर में नई दिन में आप सभी का स्वागत है अभी फिलाल मैं रुखा हूँ आता नागपूर कोड़ाडी में माता जी का मंदिर है जो की काफी यादा प्रिसिद्ध है यहां पर तो भाई आज इसका यहां पर म्यूजियम है मैं आज यह विजिट करने वाला हूं कल जो माता जी का मंदिर था यह तो मैंने विजिट करी लिया देन उसके बाद में हलुमान जी का मंदिर था यह भी मैंने विजिट कर लिया यह पूरानी जो वीडियो इसमें आप सब देख सकते हो तो फिलाल अभी जो अंदर चलते हैं म्यूजिय यहीं से जाने का है ना पूरा फिलाल अभी मेना एक टिकिट ले ली ती यह मेरे को पड़ी है 30 रुपे की और भाई काफी भव्वे है और बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को अंदर एंट्री लेते हुए अई फिलाल सूज वगरा साब उस साइड में उतार दिये और माता ज अगर आप यहां पर मंडे को आना चाहते हो तो मंडे को प्लीज मत आना क्योंकि मंडे को बंद रहता है टूज्जे से लेकर संडे तक ही ओपन रहता है सोबहे 11 वे से लेकर सामको साथ वह तक तो यह आप जरूर याद रखना और यहां का जो टिकेट है वह मात्र 30 रुपे होगे तो यहां पर भी मूर्ती रखी हुई है और यहां पर देखो आप स्वागत्तम हलुमान जी जैश्री राम देखरो कितनी प्यारी जगे बनाई हुई है लिट्रेली फर्स्ट टाइम आया हूं मैं यहां पर मैं आपको बता देना चाहता हूं यह जिस अभी जगा पर म यहां से हो जाएगा यह देख सकते हो आप यहां पर लिखा हुआ भी है ठीक है वेलकम देनिस के आद में यहां से पूरी रामायट की स्टार्टिंग है और जितने भी आप चित्र देख रहे हो ना सब के दौरा समझाए गया है और यहां पर इंग्लिस में लिखा हुआ है ह यहां पर अगार अगर आड़ थो तो पूरा पढ़ की सकते हो और यह रामायट इहां से स्टार्टिंग अशे हुआ था फिर इसके वाद में इसे हुआ था यह द्जिक्ति सबकुछ जाए गया है सब कुछ था पूरा ऐसे करके यह फोटो के दवारा दब तो गूरे माइग तो यहां पर भी आप देख सकते हो यहां पर भी लिखा हुआ है सब कुछ देखो यहां पर भी इस तरह से लिखा हुआ है सब कुछ मतले कि पूरा जितना भी है पूरा डिटेल में लिखा गया है और सबसे अच्छी बात ही है यहां पर चित्र बनाई हुए है तो जिससे और तो समझने में बहुत जादा आसानी हो जाएगी तो मैं तो यार फर्स्ट टाइम आया हूँ आप लोग पर आना चाहते हो तो जरूर आना विजिट करना यह बहुत ही प्यारी जगह है और गूगल पर लोकेशन डाल ले न आप लोग अमें डिस्क्रिप्शन पर इसका लिंक दोगा तो आप एक बार आके विजिट कर सकते हो जरूर अब आकी देखो यार कितनी प्यारी जगह यार इसे लग रहा है लाइक जैसे गोल्ड में बना हुआ हो बूरा सब कुछ यहां पर आप आओगे तो यहां पर भी देखो पूरी रामायड के चित्र बने हुए है कैसे क्या क्या हुआ था यह देखो है कि कसम से यार मैं लाइफ में फर्स टाइम यह चीज़ एक्सपीरेंस कर रहा हूं कि रामायड पूरे इस तरह से लिखी हुई है दैन उसके बाद में फोटो के द्वारा पूरा उसको सो किया गया कि कैसे कैसे हुआ सबरी जी है जो सबरी ज जगे है यह और कल से लिटरली लगा रहा हूं मैं कल से रुख गया था यहां पर वेट कर रहा था मैं क्योंकि मेरे को किसी भाई ने बताया था कि वल आपको विजिट करनी चाहिए जगे बहुत अच्छी है तो मेरे भी दिल में हो गया था हां मैं ज़रूर विजिट कर जा यहां पर दिखाए गया जब स्री राम जी की अंगुठी लेके हलुमान जी स्री लंका गए थे ना जब देखो आपर अंगुठी दे रहे हैं माता शीता जी को कि यह से करके स्री राम जी ने भीजिया दैन उसके बाद में वापिस आय थे फेर उन्हों ने बताया था था र इस तरह से सीन हुए थे यह देखो यह लंका का है देखो वहां पर राम बैठा हुआ है देखो उसका बनाया हुआ यहां पे देखो समुद्र में जब जब बनाने वाले थे ना पुल तो देखो यह पूल है पूरा और वोरी सामने लंका और इस तरह से पूरा का पूरा फोटो के साथ में उसको बया किया गया है तो बहुत अच्छी जगह भाई यह देखो पूरा का पूरा दिखाया हुआ है अच्छी जगह दो फिलाल अभी मैं इसके अपर पार्ट में आचुका हूँ पहले नीचे तो पूरी की पूरी रामायल लिखी हुई है दन उसके बाद ने उपर वाले पार्ट में फ्रीडम फाइटर्स के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है कि फ्रीडम फाइटर्स ने कैसे से लड़ाई कीती हमारे देश को बचाने के लिए उन्होंने क्या-क्या उसमें सायोग किया था तो सब कुछ यहां पर लिखा हुआ है तो मैं इसका भी आपको थोड़ा-थोड़ा करके दिखाता रहूंगा पूरा यहां से स्टार्टिंग है और आप जगा देखो यार कित प्रें जगह से नियट रही है भाई इतनी प्यारी जगह मैं अपनी जिंदगी में आस तक नहीं देखी कुसम से पूरा ऐसे लग रहा है जैसे लाइक गोल्ड का बना हुआ और देखो यह भारत-माता-जी का यहां पर इस्टैचू बनाया हुआ हुआ है आपको दिखाता ह इसके बारे में सब कुछ लिख़ा हुआ है यहां पर देखो यह लिखा हुआ है राइन लक्ष्मी ओफ जहासी तो इनके बारे में पूरी की पूरी हिष्ट्री है क्या था कैसे था तो अगर आपने और श्च्ची को पांड़ना हो ना तो इसको एक बार इस्टाप करके इस freedom struggle of India 1857 to 1947 जितना भी इसके बीच के जो भी हुआ था ना वो सारा का सारा यहां पर बनाया हुआ है विद फोटो तो काफी अच्छा लगा देखकर कसम से अगर एक बात देखी जाए ना तो यहां पर इतने सारे freedom fighters हैं कि हमें सब के वारे में कभी पढ़ाया भी नहीं गया हमें कुछी कुछी चीजे पढ़ाई गी है जैसे वर मोगल के बताया हमें जो है यह बावर लोग आप लोग ना ज्यादा कुछ नहीं कपड़ना नाम पढ़ो इनके वारे बताव आप मेसं जो से ने बदो नहीं से बस्ते कहा द flex zone कोन इनके बता दिना कॉन वहां से लेके वहां तक पूरे में धेगा हमा। तक कूरे में सिर्फ गणदी जी के वारे में पता है ठीक है ना उसके वादे में हमारे जवाला नहरू जी के बारे में पता है और यह देखो यह हमारे सरदार बल्लब भाई पटेल जी जिनके बारे में पूरा यहां पर लिखा हुआ है वे दिन की इस सींग्री के साथ में और मेरे को लगता है यह जो सींग्री जितनी भी है य यह देखो तक कि मतलब की केमरा इसलीं कर रहा. दिल कर रहा है कि आपको दिखाता है रहूं। यह भी देखो धा he यह देखो ठीक है ना यह देखो भाई भागत सिंग जी भाई मिल गई भागत सिंग अपने को देखो इनके बारे में पूरा का पूरा यहां पर लिखा हुआ है यह दो फाइनली यह कुछ जगे थी जहां मैंने विजिट किया पूरा मेरे को काफी अधा अच्छा लगा देने इसके बाद में भार निकलने का रस्ता इस साइड से बाहर निकल जाएंगे और यहां पर भी देखो मूर्तियां वनी हुई है और इससे नीचे कुछ निए फाइनली यहां का कुछ इस तरह का व्यू था यह जो जगह पड़ती है नागपूर से 15 km पहले पड़ेगी आपको जैसी आप छिंदवाड़ा से इधर की साइड को आओगे तो नागपूर से ही 15 km पहले जगह पड़ जाती है और यहां पर जगदम्मा माता जी का मंदिर है जो की काफी जादा पिर्शिद्ध है यह कहते हैं कि माता जी जो है एक दिन में तीन वार रूप बदलती है पहले सुबह बच्चे का होता है फिर थोड़ा अडल्ट वाला आता है दैन उसके बाद में जो बड़े-बुडे होते ओल्ड हो जाते हैं उसका रूप बदल लेत जब आप उपर जाओगे उसमें वहां पर जितनी हमारे freedom fighters थे उन्होंने जो भी संगर्स की आता कैसे कैसे क्या क्या हुआता तो उसके बारे में उसकी पूरी शिट्री लिख हुई है तो मैं उबीद करता हूं कि आप लोग कोई वीडियो पसंद आई होगी और आप लोग संडे तक ही है पूरा का पूरा खुला रहेगा और अगर बात करें टिकेट की तो मंदिर का कोई टिकेट नहीं है बट अगर आप भवन के अंदर जाना चाते हो तो इसका 30 रुपे का टिकेट पड़ता है और अगर आप यहां पर खाना चाते हो जो की काफी अच्छा है मैं मैंने भी खाया मेरे को बहुत बढ़िया खाना लगा वह आपको मंदिर के अंदर मिलेगा सिर्क 50 रुपे में तो मैं उमीद करता हूं कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लेगी हुई कुछ अलग देखने के लिए मिलाओगा इंट्रेस्टिंग देखने के लिए मिलाओ थिया थाया मिलाओे तो करता हुई हो प insightful के लिए मिलाओगा इंप show the Mario